अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम लोग basic introduction to textile printing के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले printing क्या होती है इसको समझते हैं। What is printing? Localize dyeing is called printing. Normally जब आप डाई कर रहे होते हो किसी भी फैब्रिक पे तो आप throughout the substrate colour apply करते हो, इम्पार्ट करते हो। लेकिन अगर हम printing कर रहे हैं तो उसको किसी लोकलाइज्ड एरिया के ऊपर हम इम्पार्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक बिल्कुल रॉ फैब्रिक है, इसको हम सबस्ट्रेट कंसिडर कर लेते हैं। अब printing करने के कितने प्रिंसिपल होते हैं? दो मेन प्रिंसिपल होते हैं, याद रखिएगा। एक हमारे पास डायरेक्ट printing होती है, एक हमारे पास इनडायरेक्ट printing होती है। डायरेक्ट printing में बेसिकली क्या किया जा रहा होता है, हम डायरेक्टली वो पैटर्न इम्पार्ट कर देते हैं कलर्ड फॉर्म में फैब्रिक के ऊपर, तो ये डायरेक्ट printing कहलाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम कोई भी पैटर्न इनडायरेक्टली फैब्रिक पे आप इम्पार्ट करें तो उसे हम इनडायरेक्ट printing कहते हैं। इसकी हमारे पास दो एग्जाम्पल हैं, एक हमारे पास होती है डिस्चार्ज printing और एक होती है रेजिस्ट printing. बहुत गौर से समझिएगा हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है। अगर मैं डिस्चार्ज printing एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो समझिएगा, हम सबस्ट्रेट को सबसे पहले क्या करते हैं, थ्रू आउट द फैब्रिक हम उसे डाई कर देते हैं, ठीक है। अब हमें जो भी पैटर्न चाहिए होगा हम पर्टिकुलरली उस जगह से उस पैटर्न को डिस्चार्ज करेंगे। डिस्चार्ज करने का मतलब ये है कि आप उस जगह से डाई को रिमूव कर देंगे by applying any kind of bleach, ठीक है, ताकि आपके पास यहाँ पर वो पैटर्न अपेयर हो जाए। तो हमने वो पैटर्न इम्पार्ट किया, लेकिन डायरेक्टली printing के थ्रू इम्पार्ट नहीं किया, बल्कि हमने वहाँ से उसका कलर रिमूव कर दिया, डिस्चार्ज कर दिया। तो इसको हम डिस्चार्ज printing कहते हैं। एक और तरीका है इनडायरेक्ट printing का, वो क्या होता है बेसिकली हमें इस सबस्ट्रेट के ऊपर जहाँ पर भी पैटर्न इम्पार्ट करना है वहाँ हम कोई रेजिस्ट केमिकल लगा देंगे जो कि एक हाइड्रोफोबिक लेयर बना ले फैब्रिक की सरफेस के ऊपर। तो सपोज़ हम फैब्रिक की सरफेस के ऊपर वैक्स से ये पैटर्न अपेयर कर रहे हैं, ठीक है, वैक्स हमने इम्पार्ट कर दिया, वे, वैक्स की जो हाइड्रोफोबिक लेयर बनी होगी, जब हम फैब्रिक को डाई करेंगे तो डाई पूरे फैब्रिक में पेनिट्रेट करेगी सिवाय उस जगह के जहाँ पर रेजिस्ट केमिकल लगा हुआ है, ठीक है। और जब हमारे पास वो फैब्रिक डाई हो जाएगा तो वो इस तरह का नज़र आएगा, सिवाय उस जगह के जहाँ पर रेजिस्ट केमिकल लगा हुआ था, पूरा फैब्रिक हमारा डाई हो चुका है। अब हम चाहें तो उस लेयर को रिमूव कर सकते हैं और हमारे पास यहाँ पे पैटर्न अपेयर हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास रेजिस्ट printing होती है जो कि हाइड्रोफोबिक लेयर के थ्रू इम्पार्ट की जाती है। अब हम डायरेक्ट printing के कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निक्स के बारे में समझेंगे जो कि उसके मीडियम की बेसिस पर है। अब हमारे पास जो कलरेंट का एप्लीकेशन मीडियम होता है वो यूजुअली दो तरह का होता है, या तो हम इंक्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं या फिर हम पेस्ट का इस्तेमाल कर रहे होते हैं जिसकी हायर विस्कोसिटी होती है, ठीक है। सबसे पहली टेक्निक जो है हमारे पास वो बहुत पुरानी टेक्निक है जिसे हम block printing कहते हैं। आसान अल्फाज में बोला जाए तो एक तरीके से हम फैब्रिक के ऊपर स्टैम्प लगा रहे होते हैं, ठीक है। तो स्टैम्प जो होता है हमारे पास वो वुडन ब्लॉक को हम स्टैम्प कह रहे होते हैं जो कि इंक के अंदर हम डिप करके फैब्रिक पे डिज़ाइन इम्पार्ट कर सकते हैं। इसकी बेहतरीन एग्जांपल हमारे पास है अजरक। अजरक के ऊपर block printing होती है आजकल भी। ये एक तरह का ये एक तरह का मैनुअल मेथड है जिसकी वजह से इसकी स्पीड कंपैरेटिवली स्लो होती है। अगर हमने इसकी स्पीड बढ़ानी है तो हमने इसी मेथड को एक तरह से मॉडिफाई करके रोलर printing बना दी है। हमारे पास जो स्टैम्प था वो एक तरीके से फ्लैट सरफेस थी। अगर हम उसी सरफेस को राउंड कर लें और इनग्रेव्ड कर दें उसके ऊपर डिज़ाइन, तो यहाँ पर वही प्रोसेस हमारे पास हो सकता है, बस फैब्रिक को रोकना नहीं पड़ेगा, बल्कि ये प्रोसेस एक तरह से कंटिन्यूस हो जाएगा। फैब्रिक गुजरता रहेगा इनग्रेव्ड रोलर के नीचे से और वो रोलर उसकी सरफेस के ऊपर डिज़ाइन इम्पार्ट करता रहेगा। तो ज़ाहिर है रोलर printing के अंदर भी हम लोग क्या यूज़ कर रहे होते हैं, इंक्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लेकिन सिंगल रोलर जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ फैब्रिक की एक साइड के ऊपर डिज़ाइन इम्पार्ट करेगा, back side of the fabric के ऊपर वो डिज़ाइन इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं होगा। तो हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डुप्लेक्स printing का इस्तेमाल करते हैं, जो कि दोनों साइड के ऊपर डिज़ाइन इम्पार्ट करती है। ये चीज़ भी याद रखिएगा, कुछ सबस्ट्रेट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर सिर्फ एक साइड पे डिज़ाइन प्रोमिनेंट होने की ज़रूरत है, दूसरी साइड पे करने की वजह से हमारी कॉस्ट बढ़ जाएगी। लेकिन कई दफ़ा इस तरह के भी हमारे पास मटेरियल्स होते हैं जहाँ पे दोनों साइड पे डिज़ाइन का प्रोमिनेंट होना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल जो दुपट्टे होते हैं उसकी दोनों साइड के ऊपर डिज़ाइन प्रोमिनेंट होना चाहिए, क्योंकि अक्सर उसकी दोनों साइड्स विजिबल होती हैं। नेक्स्ट टाइप जो है हमारे पास वो है स्टेंसिल printing. स्टेंसिल printing के अंदर हम किसी भी हार्ड सरफेस के अंदर या हार्ड शीट के अंदर कोई डिज़ाइन कार्व कर लेते हैं, उसको कट करके निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर हम उस स्टेंसिल को फैब्रिक के ऊपर प्लेस करते हैं और उसके ऊपर प्रिंट अप्लाई करने के लिए हम यूजुअली क्या इस्तेमाल करेंगे, या तो ब्रश से हम उसके ऊपर एक तरीके से डिज़ाइन इम्पार्ट कर सकते हैं या फिर स्प्रे करके भी वो डिज़ाइन इम्पार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर हम पेस्ट को डायरेक्टली अप्लाई करेंगे तो याद रखिएगा पेस्ट स्टेंसिल और फैब्रिक के दरमियान से पेनिट्रेट होकर उससे डिज़ाइन को फैला देगा। ठीक है, तो याद रखिएगा स्टेंसिल का इस्तेमाल हमने इंक स्टेंसिल printing के दौरान हमने इंक का इस्तेमाल करना होता है और उस इंक को अप्लाई करने के लिए या तो हम ब्रश का इस्तेमाल करते हैं या फिर स्प्रे का, in case of stencil. Next हमारे पास जो है वो है screen printing. Screen printing basically क्या होती है और किस तरीके से अप्लाई की जाती है समझते हैं। और याद रखिएगा screen printing के अंदर जो हमारे पास मीडियम होता है वो पेस्ट होता है, इंक का इस्तेमाल हम इसके अंदर नहीं कर रहे होते। अब देखें स्क्रीन क्या होती है और किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसको हम समझते हैं। हमारे पास ये एक वुडन फ्रेम है, इस वुडन फ्रेम की एक साइड के ऊपर, जैसे ये वुडन फ्रेम बना हुआ है, इसके नीचे वाली साइड के ऊपर हमने क्या लगा दिया, एक तरह की गॉज लगा दिए, गॉज या मैश लगा दिए, जिसके थ्रू कोई भी पेस्ट पेनिट्रेट हो सकता है। लेकिन गॉज के जो होल्स हैं वो बहुत स्मॉल होते हैं, तो पेस्ट को दूसरी साइड पे पेनिट्रेट करने के लिए आपने पुश करना होता है। अच्छा, दूसरी चीज़, अगर मैं इसके ऊपर पेस्ट को डालूं और पुश करूं तो through out the screen paste चला जाएगा और सारा का सारा फैब्रिक के ऊपर लग सकता है। तो हमने क्या करना होता है, पूरी की पूरी गॉज को हम ब्लॉक करते हैं सिवाय उस जगह के जहां पर हमने डिज़ाइन प्रिंट करना होता है। तो ये पूरी गॉज जो है, पूरी जो एक तरह की छन्नी है, वो ब्लॉक हुई हुई है सिवाय इस डिज़ाइन के। मतलब ये पेस्ट अगर पेनिट्रेट होगा सिर्फ इस डिज़ाइन वाली जगह से पेनिट्रेट हो सकता है, बाकी किसी भी जगह से पेनिट्रेट नहीं हो सकता। अब पेस्ट को पुश करने के लिए हमें कोई इक्विपमेंट चाहिए, उस इक्विपमेंट को हम कहते हैं स्क्वीजी। ये एक तरह का रबर ब्लेड होता है जिसको अगर हम इस स्क्रीन के ऊपर प्रेस करके गुजारें तो क्या करेगा, ये पेस्ट को पुश करके फैब्रिक के ऊपर ट्रांसफ़र कर देगा और ये डिज़ाइन इम्पार्ट हो जाएगा। याद रखिएगा screen printing की भी हमारे पास दो टाइप से, एक फ्लैट स्क्रीन होती है और एक रोटरी स्क्रीन होती है। फ्लैट स्क्रीन किस तरीके से काम करती है, सपोज करें ये हमारे पास एक फैब्रिक है, ठीक है, फैब्रिक के ऊपर इतनी जगह पर डिज़ाइन इम्पार्ट होगा, फिर फैब्रिक इतना पार्ट आगे बढ़ जाएगा, फिर ये डिज़ाइन यहाँ इम्पार्ट होगा, फिर इतना ही पार्ट आगे बढ़ जाएगा, फिर डिज़ाइन यहाँ इम्पार्ट होगा। मतलब फैब्रिक कंटिन्यूसली मूव नहीं होगा बल्कि रुक रुक के चल रहा होगा, जिसकी वजह से प्रोडक्शन स्लो हो जाएगी। लेकिन अगर मैं स्पीड बढ़ाना चाह रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, इस वुडन फ्रेम में से स्क्रीन निकाल के उस स्क्रीन को इस तरह से सर्कुलर फॉर्म में, सिलेंड्रिकल फॉर्म में हम अरेंज कर देंगे। ये जो इस तरीके से सिलेंड्रिकल स्क्रीन होती है उसे हम रोटरी स्क्रीन कहते हैं। अब क्या होगा, बेसिकली उस स्क्रीन के अंदर हमने पेस्ट डाला हुआ है और उस स्क्रीन के अंदर ही हमने स्क्वीजी लगाई हुई है। फैब्रिक रुकने की बजाय कंटिन्यूसली चलता रहेगा और स्क्रीन भी लगातार रोटेट होती रहेगी, ताकि screen printing हमारे पास एक तरह से कंटिन्यूस प्रोसेस बन जाए। इसके अंदर बगैर रुके printing होती रहेगी और स्पीड भी बढ़ जाएगी। तो ये हमारे पास रोटरी printing है जो कि आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है कन्वेंशनल printing के तौर पर। फिर हम आ जाते हैं जेट printing की तरफ। जेट printing एक ऐसी टेक्निक है जहाँ पे हम स्प्रेइंग नोज़ल का इस्तेमाल करते हैं जो कि एक चेन ऑफ ड्रॉपलेट फैब्रिक के ऊपर इम्पार्ट करती है, ठीक है। ये याद रखिएगा, digital printing एक तरह की जेट printing के प्रिंसिपल पे काम कर रही होती है। यहाँ पर हमारे पास, अ, चार डिफरेंट कलर की इंक्स होती हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट जगह पे अप्लाई करके आप हर तरह का कलर अप्लाई कर सकते हो, हर तरह, हर तरह का कलर इम्पार्ट कर सकते हो, जो कि हमारे पास सी एम वाई के होती हैं, सियान मैजेंटा येलो ब्लैक। और digital printing हमारे पास सबसे ज़्यादा लेटेस्ट और मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन भी आप इससे बना सकते हो, हर तरह की चीज़ें बना सकते हो। यहाँ पर जितने भी पीछे के प्रोसेस थे वहाँ पर हमें printing के लिए डिज़ाइन कार्व करने की ज़रूरत थी या कोई ऐसी चीज़ बनाने की ज़रूरत थी जिसके थ्रू हम डिज़ाइन इम्पार्ट कर सकें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बग़ैर वुडन ब्लॉक के printing नहीं हो सकती, यहाँ पे हमें रोलर के अंदर वो डिज़ाइन कार्व करना होगा, यहाँ पे स्टेंसिल उस शेप का कार्व करना होगा हमें, यहाँ पे स्क्रीन फॉर्मेशन ज़रूरी है। लेकिन जेट printing के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, ये कंप्यूटर से टोटली कंट्रोल होती है, आप हर तरह का डिज़ाइन, हर तरह की तस्वीर प्रिंट कर सकते हो।
अच्छा, अब आजकल के दौर में सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होता है वो डिजिटल और screen printing का हो रहा होता है। इसके दरमियान भी बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस हम लोगों ने समझने हैं। याद रखिएगा, स्क्रीन, screen printing के अंदर जो कलर्स होते हैं वो याद रखिएगा किस पर डिपेंड कर रहे होते हैं, नंबर ऑफ, अ, स्क्रीन्स पर डिपेंड कर रहे होते हैं। जितने कलर्स हमें पिक्चर में चाहिए होंगे उतनी हमें स्क्रीन्स चाहिए होंगी, हर कलर की अलग स्क्रीन रिक्वायर्ड होती है। वहीं अगर हम digital printing की बात करें तो वहाँ पर हम 64 बिट कलर्स यूज़ कर सकते हैं। 64 बिट कलर्स का मतलब हम 2 की पावर 64, अ, को सॉल्व करके जितना भी बड़ा नंबर आएगा वो तमाम के तमाम कलर्स हम प्रोड्यूस करवा सकते हैं फैब्रिक के ऊपर एक ही प्रिंट डिज़ाइन के अंदर। याद रखिएगा यहाँ कोई स्क्रीन की लिमिटेशन नहीं है और चार मेन कलर हैं जिनसे हम ये सारे के सारे कलर्स बना रहे होते हैं। कौन-कौन से कलर की इंक होती है हमारे पास? सियान, मेजेंटा, येलो और ब्लैक। के को बेसिकली, अ, ब्लैक को रिप्रेजेंट करने के लिए शो किया जा रहा होता है। अब ये भी याद रखिएगा कि digital printing के लिए हमें कोई स्क्रीन बनाने की ज़रूरत नहीं है और पेस्ट भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। वहीं हम screen printing की बात करें तो यहाँ पर पेस्ट भी बनाने की ज़रूरत है और स्क्रीन भी बनाने की ज़रूरत होती है, ठीक है। वहीं पर अगर हम डिज़ाइन की बात करें, जो बड़े साइज़ का एक डिज़ाइन है जो through out the fabric repeat हो रहा है उसे हम रिपीट कह रहे होते हैं। यहाँ पर स्क्रीन के अंदर हमने जिस डिज़ाइन की स्क्रीन बना ली है उस रिपीट को फिर हम चेंज नहीं कर सकते, स्क्रीन का साइज़ बड़ा छोटा नहीं कर सकते, रिपीट हमारे पास लिमिटेड होते हैं यहाँ पे। वहीं अगर हम digital printing की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास रिपीट की कोई लिमिटेशन नहीं होती, उसके अंदर जितना भी कॉम्प्लिकेटेड रिपीट हो, उसके अंदर जितने भी कलर्स हों, हम उसे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं कंप्यूटर से कंट्रोल करके। हमारे पास कोई भी पीडीएफ में पिक्चर हो वो भी हम इम्पार्ट कर सकते हैं, किसी तरह की कोई लिमिटेशन हमारे पास नहीं होती, हम उसे चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हमारा कस्टमर डिमांड करे कि भाई स्क्रीन का ये जो साइज़ है इसे 50% स्मॉल कर दो, यहाँ पर इस तरह की चीज़ नहीं हो सकती, मैग्नीफिकेशन या उसे स्मॉल नहीं किया जा सकता यहाँ पर, ठीक है। तो रिपीट के ऊपर यहाँ लिमिटेशन होती है, यहाँ कोई लिमिटेशन नहीं होती। वहीं अगर हम बात करें कि शॉर्ट रन फैब्रिक है, हमारे पास थोड़ा सा कपड़ा हमने प्रिंट करना है, तो थोड़े से कपड़े के लिए मुझे स्क्रीन और पेस्ट बनाना पड़ेगा, तो इसकी वजह से हमारी कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। वहीं digital printing के अंदर हमें कुछ नहीं करना है, जितना भी फैब्रिक हमें प्रिंट करना है कंप्यूटर को कमांड देंगे, तस्वीर प्रोवाइड करेंगे उसको, वो प्रिंट करके दे देगा हमें। तो यहाँ पर चीपर पड़ेगा, अ, शॉर्ट रन फैब्रिक के लिए। वहीं अगर हम लॉन्ग रन की बात करें, बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमारे पास फैब्रिक रिक्वायर्ड है printing के लिए, तो उस केस में हमारे पास screen printing चीप पड़ेगी, क्योंकि हमने यहाँ पर स्क्रीन की जो पेस्ट वगैरह है और स्क्रीन बनानी होती है वो हमने एक दफ़ा बना ली, फिर थ्रू आउट द हम प्रोडक्शन वो निकालते रहेंगे। वहीं अगर हम digital printing की बात करें तो इसकी इंक्स जो होती हैं वो कंपैरेटिवली महंगी आती हैं, तो अगर बहुत लॉन्ग रन फैब्रिक है हमारे पास तो उस केस में digital printing बहुत ज़्यादा महंगी पड़ जाती है, ये याद रखिएगा।
अच्छा, अब हम कलरेंट की बेसिस पर भी डिस्कशन कर लेते हैं कि हम डाई को printing के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर पिगमेंट्स को printing के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। दोनों ही केसेस में हमने पेस्ट बनाना है। अगर हम screen printing कर रहे हैं तो उस पेस्ट की रेसिपी क्या होगी इसको ज़रा समझते हैं। हमारे पास अगर डाई बेस्ड printing है या पिगमेंट बेस्ड printing है, दोनों ही केस में पेस्ट बनाना होगा। और पेस्ट बेसिकली क्या होता है, हाई विस्कोसिटी वाला मीडियम होता है। उसकी विस्कोसिटी हाई करने के लिए जो हम केमिकल यूज़ करेंगे उस केमिकल को हम क्या कहते हैं, थिकनर कहते हैं। इसका मेन पर्पस क्या होता है कि ये विस्कोसिटी इंक्रीज़ करेगा। याद रखिएगा कि डाई बेस्ड printing के अंदर हमें उस पेस्ट की लेयर को बाद में रिमूव करना होता है, जिसकी वजह से हमने थिकनर कौन सा यूज़ करना है, सॉल्यूबल थिकनर यूज़ करना है। वहीं पर अगर हम बात करें पिगमेंट बेस्ड printing की, तो यहाँ पर हमें लेयर को रिमूव नहीं करना है, उसकी लेयर रहनी चाहिए, जिसकी वजह से हमने यहाँ पर किस तरह का थिकनर यूज़ करना होता है, इनसॉल्यूबल थिकनर यूज़ करना होता है। अच्छा, रही बात कलरेंट की, कलर इम्पार्ट करने के लिए हम पेस्ट में डाई बेस्ड printing के अंदर डाइज मिलाएंगे और पिगमेंट बेस्ड printing के अंदर पिगमेंट्स मिलाएंगे। डाइज की एफिनिटी होती है, पिगमेंट्स की एफिनिटी नहीं होती। तो दूसरे केमिकल्स हम कौन से मिलाएंगे समझें। अगर पिगमेंट्स की एफिनिटी नहीं होती तो उसको सरफेस से बाइंड करने के लिए हमने क्या यूज़ करना है, बाइंडर। ठीक है, बाइंडर अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो बाइंडर को एक्टिवेट करने के लिए कोई एक्टिवेटर भी हमने डालना होता है। अच्छा, वहीं अगर हम बात करें डाइस की तो इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट केमिकल्स डलते हैं, एक कोएगुलेटर होता है और एक फिक्सर होता है। फिक्सर डिपेंड करता है कि किस टाइप की डाई है, उसी तरह का फिक्सर हम वहाँ पर यूज़ कर रहे होंगे। इस चीज़ के बारे में कि कोएगुलेटर क्या होता है हम आगे की मोड ऑफ एक्शन में समझते हैं कि हमारे पास ये प्रोसेस काम किस तरीके से कर रहा होता है। अगर हम लेफ़्ट साइड पर देखें तो यहाँ पर ये जो तस्वीरें हैं आपको एक तरीके से डाई बेस्ड printing के बारे में बता रही हैं। हमारे पास सबसे पहला जो यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर बनाया है ये एक सिंपल फैब्रिक को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसकी एक सर्टेन अमाउंट ऑफ थिकनेस है। ठीक है, हमने उसके ऊपर क्या अप्लाई किया, हमने पेस्ट अप्लाई किया। ये जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रहा है एक पेस्ट की लेयर है जो कि हमने प्रिंट करके अप्लाई की है। उस पेस्ट के अंदर आपको ब्लैक डॉट्स नज़र आ रहे हैं, वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं डाई मॉलिक्यूल्स को। अच्छा, डाइस की अपनी एफिनिटी होती है, वो फैब्रिक के साथ फिक्स हो सकती है। तो हमने उस डाई मॉलिक्यूल को पेस्ट की लेयर में से ट्रांसफ़र करवाना है फैब्रिक के अंदर। तो कैसे ट्रांसफ़र कराएंगे समझिए। हम बेसिकली इसको लेके जाते हैं स्टीमर के अंदर। स्टीमर के अंदर जो कोएगुलेटर था वो एक्टिवेट होता है। What is the function of coagulator? वो कोएगुलेशन करता है। उस पेस्ट की लेयर को इस जगह पे देखें और इस जगह पे देखें, ये बेसिकली थिक लेयर थी। जब कोएगुलेटर एक्टिवेट होता है तो वो उस लेयर को स्क्वीज़ करेगा। जब वो लेयर स्क्वीज़ होगी तो अपने अंदर से डाई मॉलिक्यूल्स को ट्रांसफ़र करेगी फैब्रिक के ऊपर। ठीक है, तो कोएगुलेट होना इस वजह से ज़रूरी है ताकि वो स्क्वीज़ हो और डाई मॉलिक्यूल्स को ट्रांसफ़र करे फैब्रिक के ऊपर। ठीक है, और फैब्रिक के अंदर भी तभी अच्छे तरीके से ट्रांसफ़र हो पाएंगे जब फैब्रिक के अंदर थोड़ा सा अमाउंट ऑफ मॉइस्चर हो। तो कोएगुलेशन और ट्रांसफ़र अच्छे तरीके से तभी हो पाता है जब ये स्टीमर में किया जाए प्रोसेस। अच्छा, अब लेयर से डाई ट्रांसफ़र तो हो गई है, लेकिन अभी हमें सबसे पहले लेयर रिमूव नहीं करनी है। हमें क्या करना है, पहले उस डाई को फिक्स करना है। तो हम पहले फिक्सेशन करेंगे, देन वॉशिंग करेंगे, ताकि लेयर रिमूव हो जाए और डाई फैब्रिक के ऊपर ही प्रिंट हुई रहे, उसके अंदर से रिमूव ना हो। तो ये हमारे पास ओवरऑल प्रोसेस है जो कि हम डाई बेस्ड printing के लिए यूज़ करते हैं। यहाँ पर layer in the end remove हो जाती है। वहीं अगर हम printing की बात करें, पिगमेंट बेस्ड printing की, तो इस सिनेरियो में यहाँ पर क्या हो रहा होता है, हमारे पास फैब्रिक की लेयर थी। सबसे पहले हमने क्या करना है, उसके ऊपर लेयर इम्पार्ट करनी है पिगमेंट printing की। लेयर इम्पार्ट करने के बाद हमने उस लेयर को फैब्रिक के ऊपर फिक्स करना है। अब अगर वो बिल्कुल सरफेस पर ही रहेगी और फिक्स भी हो जाए, हार्ड भी हो जाए, तो बाद में वो पील ऑफ हो सकती है। तो हमें एक तरीके से उस लेयर को फैब्रिक के अंदर थोड़ा सा फ्यूज़ करना है। तो ये प्रोसेस भी एक तरह से स्टीमर में हो रहा होता है, जहाँ पर थोड़ा सा वेट होने की वजह से वो लेयर थोड़ी सी फैब्रिक के अंदर पेनिट्रेट हो जाती है। देन उसके अंदर फिक्सेशन का प्रोसेस होता है। यहाँ पर फिक्सेशन कौन करा रहा होता है, बाइंडर करा रहा होता है। जब हाई टेम्परेचर स्टीमर का मिलता है तो बाइंडर एक्टिवेट हो जाता है, जो भी उसका एक्टिवेटिंग एजेंट हमने डाला था, और वो बाइंडर बहुत सारे क्रॉस लिंकेजेस बना देता है, जिसकी वजह से पूरी की पूरी पिगमेंट पेस्ट की लेयर एक तरीके से बाइंड हो जाती है फैब्रिक सरफेस से और स्टिफ हो जाती है कंपैरेटिवली, ठीक है, ताकि वो कभी भी रिमूव ना हो सके। तो ये हमारे पास पिगमेंट printing का प्रोसेस था। अब दोनों की प्रॉपर्टीज़ में क्या डिफरेंस होता है इसको भी ज़रा समझते हैं। जो हमारे पास डाई बेस्ड printing थी और जो पिगमेंट बेस्ड printing थी, उन दोनों प्रॉपर्टीज़ के अंदर किस तरह के डिफरेंसेस होते हैं हम इसको समझते हैं। सबसे पहला डिफरेंस होता है कि लेयर इन दोनों में से कहाँ मौजूद है। ऑब्वियसली पिगमेंट printing के अंदर इन दी एंड लेयर रह जाती है, वहीं डाई बेस्ड printing के अंदर हमने डाई एब्जॉर्ब कराने के बाद, उसे फिक्स करने के बाद वो लेयर रिमूव कर दी है। तो पहला डिफरेंस लेयर का है। दूसरा डिफरेंस क्या है, अगर मैं पिगमेंट printing की बात करूं तो उसकी सरफेस उस लेयर की वजह से कैसी हो जाएगी, कंपैरेटिवली स्टिफ हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर कोई लेयर नहीं है तो यहाँ स्टिफनेस नहीं आ रही होगी। एब्जॉर्बेंसी की बात की जाए तो ये एक तरह की हाइड्रोफोबिक लेयर है, जिसकी वजह से इसकी एब्जॉर्बेंसी फैब्रिक की इस जगह से कम हो जाएगी। वहीं अगर हम इसकी बात करें डाई बेस्ड printing की, तो वहाँ पर एब्जॉर्बेंसी के अंदर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि किसी तरह की हाइड्रोफोबिक लेयर नहीं है, ठीक है। तो ये ओवरऑल बेसिक डिफरेंसेस थे हमारे पास डाई बेस्ड और पिगमेंट बेस्ड printing के दरमियान। अच्छा, printing की कुछ मिसलिनियस टाइप्स भी हैं जो कि बहुत रेयरली यूज़ होती हैं। एक तरीके से आप हंड्रेड परसेंट इसको printing की डेफिनेशन पे नहीं उतार सकते, इसको समझें। इसके अंदर हमारे पास हीट ट्रांसफ़र printing भी है। यहाँ पर हम डायरेक्ट कलरेंट इम्पार्ट नहीं कर रहे होते, बल्कि हमारे पास एक इस तरह का पेपर होता है, उस पेपर की बहुत ज़्यादा हाई स्मूथनेस होती है, ठीक है, फ्रिक्शन वैल्यू उसकी काफ़ी कम होती है। अब उसके ऊपर एक तरह का रबर डिज़ाइन सर, सरफेस पे चिपका हुआ होता है। ये रबर डिज़ाइन एक स्मूथ सरफेस से ज़्यादा एक फ्रिक्शन वाली सरफेस के ऊपर चिपक सकता है। तो अब प्रोसेस ये वाला किस तरीके से होता है कि हमारे पास एक फैब्रिक होता है। फैब्रिक की सरफेस कंपैरेटिवली ज़्यादा रफ होती है उस स्मूथ पेपर के कंपैरिजन में, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहली चीज़ हम इस पेपर को जिसके ऊपर ये रबर डिज़ाइन पेस्ट हुआ हुआ है इसको इन्वर्ट करके इस फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करेंगे। सबसे पहले प्लेस करेंगे, जब फिर हम इसको हीट करना शुरू करेंगे, इतना हीट करना होगा कि ये रबर एक तरह से मेल्ट होके, थोड़ा सा मेल्ट होके फैब्रिक के अंदर फ्यूज़ हो जाए। तो ये इस फैब इस स्मूथ पेपर से ज़्यादा इस फैब्रिक के अंदर ज़्यादा अच्छे तरीके से स्टिक हो सकेगा, ठीक है। फिर हमने उसको कूल करना है और कूल करने के बाद हमने वो पेपर रिमूव कर लेना है। तो ये डिज़ाइन इस पेपर पर से इस फैब्रिक के ऊपर ट्रांसफ़र हो जाएगा, जो कि किसके थ्रू हुआ, हीट के थ्रू हुआ, इसीलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, हीट ट्रांसफ़र printing कह रहे हैं। अब इसके बाद हमारे पास एक और टाइप है जिसको हम कहते हैं फ्लॉकिंग। फ्लॉकिंग के ऊपर बेसिकली क्या हो रहा होता है, इस प्रोसेस को सबसे पहले समझते हैं। हमारे पास ये एक फैब्रिक यहाँ पर आ रहा है, फैब्रिक इधर गुजर रहा है। इस फैब्रिक के ऊपर हमने क्या की हुई होती है, एडहेसिव की कोटिंग की हुई होती है, एक तरह का ग्लू लाइक सब्सटेंस जो भी सरफेस के ऊपर किसी चीज़ को पेस्ट करने के काम आता है उसे हम एडहेसिव कहते हैं, समझिए। अब वो एडहेसिव वाले फैब्रिक के ऊपर वर्टिकली वर्टिकली फाइबर्स स्प्रिंकल किए जा रहे होते हैं और वो फाइबर्स अपने नीचे वाली साइड से फैब्रिक के ऊपर चिपक जाते हैं। अब वो फैब्रिक के ऊपर जब चिपक गए तो उनको फिक्स करने के लिए उस उस एडहेसिव को ड्राई करना ज़रूरी है। तो ड्रायर से होके गुजर जाते हैं और फैब्रिक के ऊपर ये सारे के सारे फाइबर्स इस तरीके से वर्टिकली चिपके रहते हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं फ्लॉकिंग। अगर हमें fibres throughout the fabric surface चाहिए तो हम पूरी सरफेस को कोट करेंगे एडहेसिव से, लेकिन अगर हमें डिज़ाइन चाहिए तो हम क्या करेंगे, एडहेसिव की फैब्रिक के ऊपर printing कर देंगे और उसे फिर इस प्रोसेस से गुजारेंगे ताकि ये सिर्फ और सिर्फ उस डिज़ाइन के ऊपर ही पेस्ट हो सकें। तो इस तरीके से हम फ्लॉकिंग के थ्रू भी डिज़ाइन प्रोड्यूस करवा सकते हैं। और भी बहुत सारी टाइप्स हैं हमारे पास, जिनमें से एक बर्नट ऑफ इफेक्ट भी है। बर्नट ऑफ इफेक्ट क्या होता है, बेसिकली पॉलिएस्टर कॉटन का जो ब्लेंड होता है उसके ऊपर ये प्रोसेस आसानी से किया जा सकता है। हमारे पास कॉटन पॉलिएस्टर का जो ब्लेंड होता है उसके ऊपर हम किसी एसिडिक पेस्ट के थ्रू कोई प्रिंट अप्लाई करें तो क्या होगा, जो कॉटन के फाइबर्स उसमें मौजूद होंगे वो इजीली उस एसिड के अंदर डिज़ोल्व हो जाएंगे और पॉलिएस्टर के फाइबर रह जाएंगे, जिसकी वजह से जहाँ जहाँ पर वो पेस्ट अप्लाई किया होगा वहाँ से फैब्रिक थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा उसके फाइबर कंटेंट रिमूव हो जाने की वजह से, जिसको हम बर्नट ऑफ इफेक्ट कह रहे हैं। और बर्नट ऑफ इफेक्ट के बाद हम फैब्रिक को वॉश कर लेते हैं ताकि उससे एसिड रिमूव हो जाए। इस तरीके से बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं और एग्जाम्पल्स के लिए आपके पास यहाँ डिस्क्रिप्शन में मैंने एक डॉक्यूमेंट अटैच कर देना है, आप उससे भी देख लीजिएगा ताकि आप लोगों को एग्जाम्पल्स और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएं।